Hi everyone, a very good evening to all of you guys. So students, JK BANK BANKING ASSOCIATE के अपने 30 डेज प्लान को कंटिन्यू करते हुए आप लोगों की डिमांड थी कि सर Artihmetic में प्रॉब्लम आ रही है, तो उसी प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन है वो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ। आज आपके लिए वो, वो टॉप सेवन क्वेश्चंस लेके आया हूँ जिस तरह के क्वेश्चन जो है वो बार बार आपके पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने डरना नहीं है। अगर आपको इसमें से कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो आपसे ना हो सॉल्व तो आपने डरना नहीं है। ज़रूरी नहीं होता पेपर में कि आप 35 में से 35 ही करके आएँ, ठीक है। तो जो सेक्शंस आपके अच्छे खासे आपने प्रैक्टिस कर ली है, जैसे आपकी simplification, approximation, number series, quadratic, then your simple जो आपके डी आईज होते हैं, ठीक है। उसके साथ साथ अगर आप Artihmetic में भी दो चार क्वेश्चंस बना के आ जाएं तो आपको एक एज रहता है। सो, सबसे पहले तो एक आपके लिए गुड न्यूज़ है कि कल ही जो एस बी आई क्लर्क का रिजल्ट निकला है उसमें मेरा सिलेक्शन हुआ है। सो, उसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। बट एज यूजुअल अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा है और आप चाहते हैं कि आने वाली जितनी भी जे एंड के के अंदर मेजर रिक्रूटमेंट्स होंगी वो आप फ्री ऑफ कॉस्ट अगर यूट्यूब पे पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली जितनी भी वीडियोस हैं, जितनी भी नोटिफिकेशंस हैं जॉब के रिलेटेड वो आप तक पहुंचती रहें। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। सो स्टूडेंट्स, सबसे पहली चीज़ Artihmetic के क्वेश्चन को सॉल्व करने में दो चीज़ें सबसे पहले इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट दो चीज़ें होती हैं। पहली आपकी, आपकी कॉम्प्रीहेंडिंग एबिलिटी। कॉम्प्रीहेंडिंग एबिलिटी का मतलब होता है आपने एक बार क्वेश्चन को रीड करा और आपको क्वेश्चन पूरा समझ आ गया। बच्चे दरअसल डर जाते हैं इतनी बड़ी स्टेटमेंट देख के और फिर उनको लगता है उनको क्वेश्चन ही समझ नहीं आता, प्रेशर में आ जाते हैं। तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। सबसे पहले आप अपनी कॉम्प्रीहेंडिंग एबिलिटी को बढ़ाइए। उसको बढ़ाने का एक ही तरीका है, that is regular reading. आप फ़ोन आपके पास हैं, आप लोग रीड करा करें आर्टिकल्स, हिंदू आर्टिकल्स रीड करा करें बस, ठीक है। सेकंड होता है आपका बेहतरीन कॉन्सेप्ट होना चाहिए। जैसे आपको दिख रहा है ये जो टॉपिक है ये आपका डिस्काउंट प्रॉफिट एंड लॉस का टॉपिक है। अगर आपने ये टॉपिक पढ़ा है तो आप पेपर में डायरेक्ट जाके इस क्वेश्चन को स्टार्ट कर सकते हैं, नहीं तो आपने स्किप करके आगे निकलना है। Let's see solve होना कैसे था ये। Question is a shopkeeper purchase two shirts at rupees eight hundred and twelve hundred respectively. तो मुझे दिख रहा है सीधा सीधा दो उसने क्या करी है, शर्ट्स खरीदी हैं, तो एक को ए मान लेते हैं, दूसरे को बी। कॉस्ट प्राइस एक की 800, दूसरे की, ये मैं समझाने के लिए आपको कर रहा हूं इस तरह से, ठीक है। Then he sold first shirt at two successive discounts of 10% and 20%, whereas second shirt at a discount of 25%. तो सक्सेसिव डिस्काउंट का मतलब होता है एक बार आपने 10% का डिस्काउंट दिया, उसके बाद जो वैल्यू बनी उसके ऊपर 20% का डिस्काउंट दिया। इस चीज़ को इस तरह से मत समझ लेना कि 10 प्लस ट्वेंटी कर दो, इसको थर्टी कर दो, ऐसा नहीं होता। सक्सेसिव का मतलब ये नहीं होता, वो फ्लैट का मतलब होता है, ठीक है। सो लेट्स सी आगे क्वेश्चन ये कह रहा है find the total profit earned when each of them shirts are marked up at fifty percent. Students discount के बारे में आपने याद रखना है कि डिस्काउंट जो होता है वो हमेशा किसके ऊपर कैलकुलेट होता है, that is on mark price. तो ये यहाँ पे कॉन्सेप्ट है, अगर आपने कॉन्सेप्ट्स अभी तक नहीं सीखे हैं और अगर आपके पास टाइम है दस से पंद्रह दिन का अगर एग्जाम का, तो आप लोग ऑली बोर्ड ने जो क्रैश कोर्स हमने उनसे लॉन्च करवाया था, आप उसको परचेज करके वहां से पढ़ लीजिए। आपके चार से पांच क्वेश्चंस अगर एक्स्ट्रा बन जाते हैं तो आपकी सिलेक्शन के चांसेस जो है वो पाँच सौ परसेंट बढ़ जाते हैं, ठीक है। बाकी आप यूट्यूब पे सर्च करके पढ़ सकते हैं। क्लियर? सो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। प्रॉफिट अर्न्ड बताया है और उसके ऊपर क्या दिया है उनको, डिस्काउंट। तो अब मुझे पता है डिस्काउंट देना है, मार्क जो प्राइस अप करते हैं that is always done on cost price. तो मैं सीधा मार्क प्राइस बनाता हूं एक ही, कितनी बनेगी, आठ सौ रुपये है तो उसके ऊपर पचास परसेंट, पचास परसेंट का मतलब होता है आधा, आठ सौ का आधा हो गया चार सौ, आठ सौ उसका रेट पहले था। आपने ऐसे नहीं लिखना, आपने सीधा वहां पे पेपर में बारह सौ वैल्यू लिखनी थी, बट मैं समझाने के लिए आपको लिख रहा हूं, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड का बारह सौ उसकी कॉस्ट प्राइस थी, पचास परसेंट बढ़ाना था तो आधा बढ़ाना, बारह और छः कितने हो गए अट्ठारह, ठीक है। ये होगी उनकी मार्क प्राइस। अब उसने क्या पूछा है और इनकी कॉस्ट प्राइस तो हमारे पास है, देन उनके ऊपर क्या करा है, डिस्काउंट दिया है टेन परसेंट का और ट्वेंटी परसेंट का। डिस्काउंट बारह सौ पे पहले दिया दस का, तो पीछे वैल्यू कितनी बची होगी नब्बे परसेंट। देन दिया है ट्वेंटी परसेंट, तो पीछे वैल्यू बची होगी एट्टी परसेंट। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। अब करनी है मल्टीप्लिकेशन, बारह ना एक सौ आठ होता है, एक सौ आठ को एक सौ आठ से करना है, एक सौ आठ को एक सौ आठ है। ये आप माइंड में आपने कैलकुलेशंस करनी है, इसमें से दो ही चीज़ें लिखी जानी थी बेसिकली अगर आप देखो तो। एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, एट वन ज़ा एट, तो ये बन गया एट सिक्सटी फोर। ये क्या बनी स्टूडेंट्स, इसकी सेलिंग प्राइस। हमें क्या चाहिए था, प्रॉफिट। तो सीपी अगर आठ सौ है, सेलिंग प्राइस आठ सौ एट सिक्सटी फोर है, तो यहाँ से प्रॉफिट पहले केस का कितना निकल के आ रहा है, सिक्सटी फोर, ठीक है। सेकंड सेकंड केस में सिर्फ और सिर्फ पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट दिया। पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट देने का मतलब पीछे जो वैल्यू बची होगी वो बची होगी सेवेंटी फाइव परसेंट। सेवेंटी फाइव परसेंट का मतलब होता है थ्री बाय फोर, ठीक है। तो ये परसेंटेज टू फ्रैक्शन में आप काफ़ी अच्छे होने चाहिए। फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, ट्वेंटी, फोर फाइव ट्वेंटी, पैंतालीस को तीन से करना है, पाँच ते पंद्रह, चार ते बारह और एक तेरह, ये बना आपका तेरह सौ पचास। ये क्या बनी इसकी selling price. Cost price was बारह सौ, प्रॉफिट कितने का हुआ है वन फिफ्टी का। टोटल प्रॉफिट कितना हो गया वन फिफ्टी और ये sixty four. Your answer will be two hundred and forty. Students मैं जानबूझ के ऑप्शन नहीं लाया हूं, क्वेश्चन जानबूझ के थोड़े टफ लाया हूं, क्योंकि अगर ये आपने सीख लिए यहां से आपका कॉन्सेप्ट भी बिल्ड हो जाएगा, ठीक है। तो वो चीज़ मैं अपने दिमाग में लेके चल रहा हूं कहीं ना कहीं। सो आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। ध्यान से समझिए, कॉन्सेप्ट्स को अच्छे से समझिए, तभी आप जाके अरिथमेटिक में क्वेश्चन बनाओगे। जो आपको सिखाते हैं, कोई अगर आपसे ये कहता है कि शॉर्टकट बनाएंगे बिना पेन के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, होता है, बट वो दस में से एक ही क्वेश्चन होता है, ठीक है। नेक्स्ट, बाकी अब हम सिंपल लेवल नहीं पढ़ने वाले, अच्छा लेवल पढ़ने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं।
क्वेश्चन स्क्रीन के ऊपर अगर ऐसे पेपर में आपको दिखा, आपने देखा बोट एंड स्ट्रीम का क्वेश्चन, अगर आपने इसको पढ़ा है तो आपने इस पर टाइम लगाना है, नहीं तो स्किप करके दो चार सेकंड में आगे निकल जाना है। ये आपको अब मैं प्रोसेस बता रहा हूँ, ठीक है। वेरी सून हम लोग, मैं और सुमित सर आपके लिए बनाएंगे वीडियो कि पेपर को दरअसल कैसे अटेम्प्ट किया जाता है और कैसे अच्छा स्कोर लाया जाता है, ठीक है। सो आप उसके लिए बेफिक्र रहिए, बस 27 का एग्जाम हमारा होने दीजिए। Question is speed of stream is 40% of the speed of the boat in still water. तो आपको पता है speed of the boat in still water हम एक्स मानते हैं और ये मान लिया वाई, तो ये 40% है, अगर ये 10 है तो ये कितना होगा 4। तो ये कॉन्सेप्ट्स जो हैं ये आपके अच्छे होने चाहिए। तो रेशियो आएगी five ratio two. Next statement कह रही है the boat can cover six kilometre distance in 24 minutes in still water. Still water तो डिस्टेंस कितना 6 और टाइम कितना 24, बट ये किसमें है मिनट में, और किलोमीटर के साथ हमेशा क्या जाता है आपका आवर्स टाइम, ठीक है। तो आर में कन्वर्ट करना होगा, डिवाइड करेंगे 24 के नीचे 60 आना था, सीधा ऊपर चला जाएगा। स्पीड निकल सकती है छः कम छः, छः चौके चौबीस, पंद्रह। तो स्पीड कितनी निकल के आ गई 15 किलोमीटर पर आवर। कौन सी वैल्यू है ये, this is the value of x, है ना, स्टिल वाटर। तो अगर 15, 5 का मतलब 15, तो एक यूनिट का मतलब कितना 3, तो आपकी ये वाई की वैल्यू कितनी होगी 6, और ये बन गई आपकी 15, ये आपकी एग्जैक्ट वैल्यू बन गई, ठीक है। अब उसने पूछा find the time taken by boat to travel 126 kilometre down stream. नीचे की तरफ जब डाउन में आते हैं तो आपको पता है नेट स्पीड क्या हो जाती है ऐड, तो नेट स्पीड कितनी बन जाएगी 21, टाइम उसने पूछा है, डिस्टेंस कितना कवर कराना था 126, ठीक है। ये सीधा सीधा दिख रहा है, 6 से कट जाएगा, है ना, छः कम छः, छः दूने बारह, तो टी की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी 6 आवर्स। स्टूडेंट ये क्वेश्चन अगर कॉन्सेप्ट अच्छा हो, मैं आपको यकीनन कह सकता हूँ ये क्वेश्चन 30 सेकेंड्स का है ज़्यादा से ज़्यादा, बट आपको अगर आपने सोचा होगा कि ये इतना टाइम में नहीं हो सकता, बट उसके लिए क्या होना चाहिए, एक प्रॉपर अप्रोच। यहाँ पे रेशियो एंड प्रोपोर्शन के कॉन्सेप्ट्स बड़े तगड़े लगते हैं, उसमें आप अच्छे खासे होने चाहिए। सो आई होप ये भी क्वेश्चन आपको अच्छा लगा होगा और आपको ये लग रहा होगा कि अगर सर कर पा रहे हैं तो हम भी कर सकते हैं, ठीक है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर 3 आपका है टाइम एंड वर्क का। देखने में डर लग सकता है, आर की 40% ज़्यादा है, सॉरी पी की आर से 40% ज़्यादा है, क्यू की 50% ज़्यादा है पी से। कुछ नहीं करना, कंपेयर करते जाओ। पी और आर दिया है स्टार्टिंग में, देन दिया है क्यू और पी, ठीक है। पी की 40% ज़्यादा है तो अगर आर की 100 है तो पी की कितनी होगी 140, ठीक है। यहाँ से रेशियो निकल सकती है पी बाई आर की कितनी बनेगी सात बटे पाँच कट करके, ठीक है। Similarly Q upon P, Q की 50% ज़्यादा है तो ये 150 बनेगी, ये 100 मानो, ये बन गया रेशियो 3 और ये 2। पी की वैल्यू दोनों साइड क्या करती हैं बराबर, तभी आपके पास क्या होगी ये एफिशिएंसी आएगी, ठीक है। दोनों साइड बराबर करने के लिए इसको दो बटे दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको सात बटे सात से, ठीक है, क्योंकि पी की यहाँ 7 थी वहाँ 2 थी, तो ये बन जाएगा 14, ये बनेगा 10, ये बन गया 21, सॉरी ये फाइव बाय फाइव से करेंगे ना, सेवन टू ज़ fourteen, one second, two by two, seven by seven, yes ठीक है। तो ये बनेगा सेवन टू ज़ फोर्टीन, ठीक है। अब P की वैल्यू दोनों साइड बराबर, तो रेशियो सीधी लिखी जा सकती है P, Q और R की। तो P के कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यू है चौदह, Q के कॉरेस्पॉन्डिंग है इक्कीस और R के कॉरेस्पॉन्डिंग है टेन। ये क्या आ गई आपकी efficiency. Question is saying if P and R दोनों मिलके किसी काम को पैंतालीस दिन में खत्म करते हैं, so students efficiency multiply by time जो होता है वो आपका होता है टोटल वर्क। ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स हैं, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट आपको मैंने बता दिया, कैसे बिल्ड होगा वो मैंने बता दिया। तो टोटल वर्क निकाल सकते हैं। P और R दोनों जने मिलके एक दिन में कितना काम करते हैं, P और R चौदह और दस चौबीस, तो टोटल वर्क आपका कितना बनेगा चौबीस, कितने दिन में पैंतालीस। ये काम करवाना किससे है, then find days taken by P, तीनों मिलके उस काम को कितने दिन में खत्म करेंगे। तीनों की एफिशिएंसी ऐड करनी पड़ेगी। चौदह और इक्कीस होते हैं पैंतीस, पैंतीस और दस होते हैं पैंतालीस, ठीक है। चौदह बीस हो गए आपके thirty four, thirty five, forty five, तो फोर्टी फाइव से करना है डिवाइड, फोर्टी फाइव से फोर्टी फाइव कैंसिल, आंसर निकल के आएगा आपके पास ट्वेंटी फोर डेज। यस स्टूडेंट्स, ये पॉसिबल है, ये क्वेश्चन थर्टी सेकेंड्स का है, मैं आपको यकीनन कह रहा हूँ। और अगर मौका मिला तो मैं कोशिश करूंगा हर एक चीज़ का कॉन्सेप्ट आपको सिखा दूं, ठीक है। But let's see what happens. So move करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। सो सेशन सेशन ये आपको अच्छा लगा होगा तो ज़रूर एक बार शेयर ज़रूर करिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन पेपर में ऐसा क्वेश्चन दिखा, अगर आपने मिक्सचर एंड एग्रीगेशन पढ़ा है, रेशियो प्रोपोर्शन पढ़ा है तो हाथ लगाना है, वरना नहीं लगाना है, ठीक है। चलते हैं, लेट्स सी कैसे होना है ये question. Two vessels A and B contains mixture of petrol and diesel in the ratio चार पाँच और सात और आठ, ठीक है। तो ए है मिक्सचर, ये बी है, इसमें भी पेट्रोल और डीजल है, इसमें भी पेट्रोल और डीजल है, कितनी कितनी रेशियो में, चार रेशियो पाँच, सात रेशियो आठ, यही दिया है। Mixture of vessel A and B are mixed in an empty vessel C. If total quantity of vessel A is 450, total कितनी है इसकी कैपेसिटी A की 450 और B की, and quantity of petrol in vessel C कितना हुआ है 480। तो C में दोनों का ऐड करा था, A plus B C, A plus B दोनों का मिला के कितना बना है 480। तो अगर A में 450 है तो B में पता कर सकते हैं कितना बचा होगा 30, ठीक है। अब पूछा क्या है, total quantity of mixture in vessel B, total sorry वहां पे दिया था क्वांटिटी ऑफ पेट्रोल, हाँ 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 सॉरी यहां से हमने इसको छोड़ दिया। Quantity of petrol in vessel C is 480। अब इसमें पेट्रोल कितना आया है 480। तो देखो यहां से क्या चीज समझ के निकल के आती है वो समझिए।
यहाँ पे उसने बता दिया साढ़े चार सौ है, रेशियो है चार और पाँच, तो यहाँ पे हम डिवाइड कर सकते हैं। नौ की वैल्यू बनेगी आपकी साढ़े चार सौ, एक की वैल्यू बन गई पचास, तो इसमें पेट्रोल कितना होगा पचास इंटू चार दो सौ, ये पेट्रोल, और डीजल कितनी होगी पचास इंटू पाँच टू फिफ्टी, ठीक है। अब बी में से टोटल हमें नहीं पता बी में कितना है, ठीक है, नहीं पता, बट रेशियो तो पता है। अगर यही होगा ना ऐड, पेट्रोल यहां से गया होगा सेवन एक्स और ये गया होगा एट एक्स, क्लियर। अब उसने कहा क्या है, quantity of petrol in vessel C, तो यही गया होगा वेसल सी में, यही गया होगा, तो कर सकते हैं seven x plus two hundred की वैल्यू कितनी है फोर एट्टी, तो सेवन एक्स की वैल्यू आप निकाल सकते हो, फोर एट्टी में से दो सौ निकालना है तो सीधा सीधा दो सौ अस्सी बचेगा, एक्स की वैल्यू सात चौक अट्ठाईस चालीस, ये एक्स की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब पूछा क्या है, quantity of mixture in vessel B, तो एक्स की वैल्यू आपके पास है चालीस, इसमें कितने टोटल यूनिट आठ और सात पंद्रह, तो पंद्रह की वैल्यू निकालनी है, पंद्रह एक्स, पंद्रह चौके साठ, तो आंसर कितना बनेगा आपका छः सौ litres. Clear. So this is the process. इस तरह से ये क्वेश्चन अच्छे खासे क्वेश्चन है, ये मैंने थोड़ा सा लेवल इसका हाई रखा है, इससे इजी आएंगे, बट अगर ये समझ लिया तो फिर आप आराम से उसको उड़ा के आओगे क्वेश्चंस, ठीक है। मूव करते हैं next question. So question number five is, ये आपका क्वेश्चन है स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस का। अगर आपने ये टॉपिक पढ़ा होगा तो आप इसको डायरेक्ट अटेम्प्ट करेंगे, नहीं तो स्किप करके आगे निकलेंगे, ठीक है। क्वेश्चन आपका कह रहा है train Q can cross train P in 90 seconds, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, सेम डायरेक्शन में वो जा रहे हैं, तो याद रखना जब भी डायरेक्शन आपकी सेम होती है तो नेट स्पीड आपकी क्या होती है, नेट स्पीड आपकी दोनों की आती है माइनस करके, याद रखना, ठीक है। रेशियो दे रखी है P और Q की चार और पाँच, तो P की कितनी होगी फोर एक्स, Q की हो गई five x. And the difference in speed of train P and Q is thirty six kilometre per hour. देखो खेल गया वो, यहाँ से क्वेश्चन पूरा बन जाएगा, क्यों? क्योंकि डिफरेंस डायरेक्ट दे दिया, हम लोग ढूंढते रहेंगे यार स्पीड नहीं दी, स्पीड नहीं दी, जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो आपको पता है जब दो ट्रेनें एक दूसरे को क्रॉस करती हैं टोटल डिस्टेंस बनता है उनकी लेंथ के बराबर। नेट स्पीड दे रखी है छत्तीस, बट किलोमीटर पर आवर में है, कन्वर्ट करने के लिए पाँच बटा अट्ठारह से मल्टीप्लाई, टाइम लगा है नब्बे सेकेंड, अट्ठारह का अट्ठारह, अट्ठारह दूनी छत्तीस, ये बने पाँच दूनी दस, ये बन गया दस, ये बनेगा वहाँ जाएगा तो नब्बे, और यहाँ से बनेगा nine x, so nine x की वैल्यू बनेगी आपकी नाइन हंड्रेड, तो एक्स की वैल्यू बनेगी आपकी नाइन्टी। स्टूडेंट ये आप ओरली कर सकते हो, बट मैं समझाने के लिए लिख रहा हूँ थोड़ा थोड़ा। तो आप यहाँ से पता चल सकता है P की लेंथ, क्योंकि P की लेंथ का हमें आगे यूज होना है, तो P की लेंथ कितनी बनेगी नब्बे इंटू चार, तीन सौ साठ मीटर में आएगी, ठीक है। नेक्स्ट आगे पूछ रहा है P अगर किसी प्लेटफॉर्म को क्रॉस करता है, दो सौ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को क्रॉस करता है चौबीस सेकंड में, तो टोटल डिस्टेंस ट्रेन की लेंथ कितनी है तीन सौ साठ और ये कितना है दो सौ, तो टोटल डिस्टेंस कितना बन गया पाँच सौ साठ।
और टाइम कितना दिया उसने, 24 सेकंड। और पूछी क्या है, स्पीड ऑफ ट्रेन क्यू, तो स्पीड आपने निकालनी थी, मैंने लिख दिया है इसको। अब यहाँ से कैलकुलेशन बची है, बस कर सकते हैं आराम से। तो कैलकुलेट करके आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में बता देना है क्या आंसर होगा। बट मेक श्योर करना है आपने जो भी आंसर आपका आए, अगर आपके ऑप्शंस में मान लो इसका आंसर मीटर पर सेकंड में आएगा, अगर वहाँ पूछा गया हो किलोमीटर पर आवर में तो कन्वर्ट कर लेना, ठीक है। मैं जानबूझ के ऑप्शन नहीं लाया हूँ, बच्चे तो कम आना स्टार्ट कर देते हैं, मैं वो नहीं चाहता, मैं आपको चीज़ें सिखाना चाहता हूँ। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। प्रोबेबिलिटी बेस्ट कॉन्सेप्ट है, पढ़ा है तो ठीक है, नहीं तो कोई हाथ नहीं लगाएगा इसको, ठीक है। Let's see, question is saying a bag contains 6 red, 3 blue and 7 white balls. If 3 balls are drawn randomly from the bag, अगर 3 बॉल रैंडमली उसमें से निकाले जाएं तो कितनी प्रोबेबिलिटी है कि हर एक बॉल एक, मतलब हर एक कलर का एक एक बॉल आ जाए। तो सिंपल क्वेश्चन है, कॉम्बिनेशन लगेगा, टोटल केसेस कितने बनेंगे, टोटल बॉल्स कितने, 7 3 10 और 6 16, 16 में से कितने बॉल चुनने आपने, 3, तो 16 सी 3। सो तीनों का एक एक चाहिए, मतलब 6 में से कोई रेड एक आ जाएगा, आ सकता है, कोई ब्लू एक आ सकता है 3 में से, और कोई वाइट में से एक आ सकता है। सिंपल। सी वन का मतलब होता है वही वैल्यू डिवाइड 16, सी थ्री का होता है 16 इंटू पंद्रह इंटू चौदह। अब इतना टाइम नहीं है समझाने का, ठीक है, अगर आपको आता है तो आपने इसको करना है, नहीं तो आपने पेपर में स्किप करना है। क्लियर? तो इसको काट सकते हैं, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, उसके बाद तीन एकम तीन, पाँच तिया पंद्रह, दो से काट दिया दो, ये बनेगा आपका छः तिया अट्ठारह बटे सोलह पंजे अस्सी, ठीक है, छः तिया अट्ठारह, अट्ठारह बटे अस्सी। तो काट सकते हैं इसको, आपने कैलकुलेट करके बता देना है कितनी प्रोबेबिलिटी आपकी आएगी। सो स्टूडेंट्स, अगर कॉन्सेप्ट है तो ये क्वेश्चन आपका 30 सेकंड्स का है, ठीक है। और इस इतना ही जितना कॉन्सेप्ट मैं लगा रहा हूं, अगर इतना सा कॉन्सेप्ट आपका हो तो आप easily 35 out of 35 score कर सकते हैं मैथमेटिक्स में, ठीक है। सो आपको अब उम्मीद आ रही होगी कि अगर इस तरह से कॉन्सेप्ट सीखेंगे तो अच्छा रिजल्ट वहां पे देखने को मिलेगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। सो ये एज का क्वेश्चन है, मुझे लगता नहीं है इतना कोई ज़्यादा मुश्किल है। तो let's see, the present age of B and A are in the ratio of 9 8। तो बी और ए की रेशियो दे रखी है नाइन रेशियो एट। दस साल के बाद रेशियो कितनी हो रही है, बी टू ए की दस नौ, तो रेशियो दस साल के बाद टाइम चेंज कितना आ रहा है, टेन ईयर्स का, ठीक है। Find the difference between their present age, तो डिफरेंस पूछा है प्रेजेंट एज का। तो अब यहाँ पे अगर मैं कॉन्सेप्ट से चलूँ, देखो स्टूडेंट्स एज में होता क्या है, एज में कॉन्सेप्ट लगता है कि एज का जो डिफरेंस है ना वो हमेशा इक्वल रहता है। क्या रहता है, इक्वल। जैसे आज अगर मेरी 25 साल एज है, आपकी 26 साल है, तो चाहे 200 साल के बाद की कैलकुलेशन करो, चाहे 200 साल पिछली करो, 50 साल बाद की करो, 50 साल पिछले की करो, जो डिफरेंस है एज का वो एक साल का ही रहेगा।
ठीक है, तो आप यहाँ पे देखिए कितने का फर्क आ रहा है एग्जैक्ट में। तो नौ से कितना बड़ा है एक, और इधर भी कितना बड़ा है एक, तो दोनों साइड बराबर डिफरेंस है, तो कैलकुलेशन कुछ नहीं करना आपने। अगर बराबर ना होता तब इसको बराबर करना पड़ता। ठीक है, अब यही है। तो ये जो एक यूनिट यहाँ पे एक यूनिट बढ़ रहा है रेशियो में, एक यूनिट, <clears throat> इसकी वैल्यू एग्जैक्ट में कितनी है दस साल, क्योंकि यहाँ पे एग्जैक्ट में कितना फर्क आया दस साल का। ठीक है, तो एक साल में एक यूनिट की वैल्यू दस साल है, तो आपसे डिफरेंस पूछा है इनिशियल का, तो इनिशियली उनकी ये रेशियो थी नाइन और एट, तो डिफरेंस कितना, नौ में से आठ गया एक, तो एक यूनिट की वैल्यू ही हमें चाहिए थी, तो उनकी प्रेजेंट एज का डिफरेंस कितना होगा दस साल। क्लियर? आई होप ये एक शॉर्टकट आपको समझ आया होगा। आप लोगों के लिए अब मेरी तरफ से ये एडवाइस है, क्योंकि अब थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी और बढ़ जाती है, क्योंकि मैं खुद अब सेलेक्ट हो चुका हूँ। लास्ट ईयर भी मैं आईबीपीएस क्लर्क में सेलेक्ट हुआ था। सो आपके लिए मेरी यही एडवाइस रहेगी, बचे हुए दिनों में जितने आपके मॉक टेस्ट बचे हैं उनको दीजिए। देखो, अच्छे लेवल के मॉक टेस्ट देने का फ़ायदा होता है, आप इजी लेवल के मॉक टेस्ट जितने मर्जी दे दीजिए, सौ में से आप नब्बे नंबर लाइए, उसका उसका बेनिफिट नहीं होता। ये मेरा एक्सपीरियंस कह रहा है और मैं यही चीज़ें आपके साथ अब शेयर करूंगा कि कैसे कैसे आपको प्रिपेयर होना है। बस सत्ताईस का एग्जाम होने दीजिए, उसके बाद लाइव सेशंस आपके लिए पूरा का पूरा practice set including English, mathematics and reasoning सारा का सारा कवर कराऊंगा। ठीक है, सो आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। So that's all in this video. और एक आपके लिए अनाउंसमेंट, आप लोगों को मॉक टेस्ट का शेड्यूल आई होप मिल गया होगा, सुमित सर ने आपको वो प्रोवाइड कर दिया था, उस हिसाब से अपने अपने मॉक टेस्ट आप लोगों ने लगाने हैं। अगर जिस बच्चे का एग्जाम लेट है, थर्टी फर्स्ट को है या ट्वेंटी के बाद है, और अगर उसने अभी तक तैयारी अच्छे से नहीं करी है, कुछ कॉन्सेप्ट्स उसके रहते हैं सीखने वाले, तो आप ऑलिव बोर्ड के क्रैश कोर्स परचेज कर सकते हैं और आप हमारी तरफ से आपके लिए ये डिस्काउंट रहेगा, आपको ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। TRIPLE S आपने वहाँ पे कोड लगाना है, कूपन कोड। सो दैट्स, अब कोट आपके सामने है, इसको आपने कंप्लीट करना है। तो अब सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी थोड़ी ज़्यादा फील हो रही है कल से। So let's hope for the best. So work hard with dash strategy, आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में इसको कंप्लीट करना है। Thank you so much, God bless you all, bye bye, take care.